हेलो फ्रेंड्स, आज बहुत ही अच्छा सा वीडियो लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। बच्चों के बारे में, बच्चों को एग्ज़ाम के स्ट्रेस से बचाने के लिए घर वालों को भी उनका पूरा सपोर्ट करना चाहिए। इस समय बच्चे की डाइट में पौष्टिक आहार को शामिल करें, इससे उनको थकान और कमजोरी महसूस नहीं होगी और वह आसानी से अपनी पढ़ाई को पूरा कर पाएँगे। साथ ही बच्चे का मोरल सपोर्ट करना भी आवश्यक है। माता पिता को बच्चे को समझाना चाहिए कि आप पूरा फोकस सिर्फ अपनी तैयारी पर करें। इससे एग्ज़ाम का स्ट्रेस दूर करने में मदद मिलती है। सिलेबस को कवर करने के साथ ही बच्चे को अच्छे मार्क्स का भी टेंशन होने लगता है। इस टेंशन की वजह से बच्चे को तनाव होने लगता है और उनका पूरा समय सिर्फ यही सोचने में निकल जाता है कि आखिर किस तरह सिलेबस को कवर किया जाए। दरअसल अगर सही तरीके से एग्ज़ाम की तैयारी की जाए तो एग्ज़ाम स्ट्रेस को कम करने के साथ ही अच्छे मार्क्स भी आसानी से पाए जा सकते हैं। एग्ज़ाम के स्ट्रेस को दूर करने के लिए आप दिन में करीब 10 से 15 मिनट योग के लिए निकालें। इस दौरान आप मेडिटेशन और प्राणायाम कर सकते हैं। इससे आपके शरीर का ब्लड सर्कुलेशन ठीक हो, होता है, जिससे ब्रेन तक आसानी से ब्लड पहुंचता है और उसे स्ट्रेस में तेज़ी से आराम मिलता है। एग्ज़ाम की तैयारी को करने के लिए आप कई सारे चैप्टर्स के नोट्स तैयार बनाएँ, इससे रिवीजन करने में आसानी होगी। साथ ही आपको सिलेबस को पूरा करने में भी किसी तरह की परेशानी नहीं होती है। इन नोट्स में आप कुछ पॉइंट्स को हाईलाइट कर सकते हैं, इससे भी चीज़ों को याद रखने में आसानी होगी। एग्ज़ाम के स्ट्रेस को दूर करने के लिए आप पढ़ाई को बोझ ना समझें। इससे बोझ समझेंगे तो आपको कुछ भी याद नहीं होगा और ब्रेन पर दबाव पड़ेगा। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि इसे आप फन और एक्टिविटी की तरह एंजॉय करें। एक साथ देर तक पढ़ने की बजाय आप थोड़ा समय पढ़ने के बाद ब्रेक लें। इस दौरान आप बाहर घूम के आएँ या छत पर वॉक करें। इससे आपके ब्रेन को आराम मिलता है और फ्रेश एयर में आपको तरोताज़ा महसूस होता है, जिससे आपको दोबारा से पढ़ाई करने में आसानी से फोकस कर पाते हैं। देर रात तक पढ़ने की बजाय आप थोड़ा समय पढ़ें और पर्याप्त नींद लें। एक साथ आठ घंटे की नींद लेना संभव ना हो तो आप दिन में भी नींद ले सकते हैं। इससे शरीर को आराम मिलने के साथ ही ब्रेन में चीज़ें स्टोर हो हो पाती हैं, इसलिए नींद लेना ज़रूरी है। वीडियो पसंद आया हो तो फ्रेंड एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो।